Yes, hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग SSC CGL 2024 के लिए कौन से टॉपिक्स का रिवीजन करने वाले हैं, ओलंपिक्स का करने वाले हैं। ठीक है, तो ये हमारा टॉपिक नंबर 20 है और टॉपिक नंबर 20 में ओलंपिक्स से रिलेटेड जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो पूरा कवर कर लिया गया है और एग्जाम से पहले ये सब क्वेश्चन का रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन। तो सबसे पहले हम देखेंगे 2024 के समर ओलंपिक्स के बारे में। ओके, आगे एमसीक्यू क्वेश्चन है, लेकिन पहले जो है हम लोग 2024 के समर ओलंपिक्स को थोड़ा देख लेते हैं। अब मुझे नहीं लगता है कि समर ओलंपिक्स 2024 से ज़्यादा क्वेश्चन आने वाले हैं, बट फिर भी हम लोग एक बार रिवीजन करेंगे। ओके, तो आप तो जानते ही हैं कि 2024 का जो समर ओलंपिक्स है वो कहाँ हुआ है, वो पेरिस फ्रांस में हुआ है। ठीक है, आपके लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट है याद करना। पहला पॉइंट, पहला चीज याद करना है कि फ्लैग बियरर कौन थे ओपनिंग सेरेमनी के। तो आप याद करेंगे पीवी सिंधु और शरत कमल जो है ये दोनों फ्लैग बियरर्स थे ओपनिंग सेरेमनी के। क्लोजिंग सेरेमनी के फ्लैग बियरर्स कौन थे, तो दूसरा चीज आपको याद रखना है कि मनु भाकर और पी आर श्रीजेश जो है ये क्लोजिंग सेरेमनी के फ्लैग बियरर्स थे। तीसरा आपको याद रखना है कि भारत ने कितने गोल्ड, कितने मेडल जीते हैं, तो टोटल 6 मेडल जीता है भारत ने, इस बार गोल्ड नहीं आया है। और चौथा चीज आपको या, तीसरा चीज आपको मेडल याद रखना है कितना हो गया। चौथा याद रखना है कि कितने सिल्वर हैं, तो 5 है। और पांचवा चीज याद रखना है कितने ब्रॉन्ज हैं, तो 5 ब्रॉन्ज जीता है भारत ने। तो 2024 समर ओलंपिक्स के लिए ये सब आपको याद करना जरूरी है। ठीक है, चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम लोग मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन का, जो एसएससी में बार-बार पूछा जाता है। पहला क्वेश्चन है कि ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम के पहले कप्तान कौन थे। ठीक है, first captain of India hockey team in Olympics, तो आप क्या कहेंगे, जयपाल सिंह मुंडा, ये फर्स्ट कैप्टन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय तीरंदाजों ने पहली बार ओलंपिक में किस वर्ष भाग लिया था। अब ये क्वेश्चन जो है कितने लोगों को आता है वो अभी मालूम चलेगा कि भारतीय तीरंदाजों ने जो है पहली बार ओलंपिक में किस वर्ष भाग लिया था। तो आप क्या कहेंगे, 1988 में पहली बार भाग लिया था। ठीक है, 1988 आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन थी। ठीक है, कौन थी फर्स्ट इंडियन वुमेन रेसलर जिसने मेडल जीता था ओलंपिक्स में, तो आप क्या कहेंगे, साक्षी मलिक कहेंगे। ठीक है, साक्षी मलिक को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पुष पुसरला वेंकट सिंधु। ठीक है, पुसरला वेंकटा सिंधु जो है किस ओलंपिक खेलों में बैडमिंटन में रजत पदक जीता, तो क्या होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर।
पुसरला वेंकट सिंधु ने किस ओलंपिक खेलों में बैडमिंटन में रजत पदक जीता? तो याद करेंगे आप रियो 2016 में। ओके, रियो 2016 में बैडमिंटन में सिल्वर मेडल जीता था। इनका पूरा नाम है वैसे पीवी सिंधु इनको कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1994 से शीतकालीन ओलंपिक पारंपरिक रूप से ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के डैश बाद आयोजित किए जाते हैं। Since 1994, Winter Olympics traditionally take place dash after the Summer Olympics. क्या होगा? तो टू इयर्स होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है, दो साल बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which city will host 2028 Olympic Games. 2028 का जो ओलंपिक गेम्स है वो किस सिटी में होने वाला है? तो आप क्या कहेंगे? राइट आंसर होगा लॉस एंजलिस यूएसए में होने वाला है, ठीक है, लॉस एंजलिस यूएसए में होगा 2028 का ओलंपिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2024 का ओलंपिक गेम्स जो है वो किसने आयोजित किया है? तो अभी स्टार्टिंग में ही बात हुई थी, पेरिस में होगा, पेरिस फ्रांस में हुआ है 2024 का ओलंपिक गेम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है 1894 में अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना किसने की? ये काफी अच्छा क्वेश्चन है कि who founded the International Olympic Committee in 1894। तो राइट आंसर क्या होगा? बैरन पियरे डी कोबार्टिन ने की थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who among the following was first female swimmer to win seven medals at a single Olympics in Tokyo Olympic 2020। Tokyo Olympic 2020 में एक ही ओलंपिक में सात पदक जीतने वाली पहली महिला तैराक कौन थी? और इनका नाम था एमा मैककनन जो है ये इनका नाम है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि in which year did women take part in modern Olympics for the first time. आधुनिक ओलंपिक में महिलाओं ने पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? तो महिलाओं ने पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? तो 1900 में पहली बार भाग लिया था महिलाओं ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में महिला मुक्केबाजी में कांस्य पदक किसने जीता? ठीक है, तो किसने जीता bronze medal in women's boxing in Tokyo Olympic 2020? तो आप कहेंगे लोवलीना बोरगोहेन ने जीता था। ओके, नेक्स्ट है टोक्यो ओलंपिक 2020 में नीरज चोपड़ा का विजयी थ्रो क्या था? ओके, विजयी थ्रो क्या था? तो 87.58 मीटर था।
नेक्स्ट है 2026 का जो विंटर ओलंपिक्स होने वाला है वो कहाँ पे होने वाला है? 2026 का जो विंटर ओलंपिक्स है वो होगा आपका इटली में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन ओलंपिक पदक जीतने वाला भारत का पहला बैडमिंटन खिलाड़ी था? भारत का पहला बैडमिंटन खिलाड़ी कौन था जिसने ओलंपिक में पदक जीता? तो साइना नेहवाल हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, साइना नेहवाल। नेक्स्ट है 2028 का जो समर ओलंपिक्स होने वाला है वो किस सिटी में होगा? तो वो होगा लॉस एंजलिस में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस देश ने कभी ओलंपिक खेलों का आयोजन नहीं किया, कभी होस्ट ही नहीं किया ये ओलंपिक गेम्स? देखिए ऑस्ट्रेलिया में तो हो चुका है, जापान चाइना में भी हो गया, साउथ अफ्रीका होगा करेक्ट आंसर, यहाँ कभी भी नहीं हुआ है ओलंपिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which of the following categories did the weight lifter Mirabai Chanu bag a silver medal at the Tokyo Olympics 2020? तो 2020 का जो टोक्यो ओलंपिक्स हुआ था उसमें मीराबाई चानू ने किस कैटेगरी में जीता था मेडल? तो आप कहेंगे 49 केजी कैटेगरी में। ओके, नेक्स्ट है टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत द्वारा जीते गए रजत रजत पदकों की संख्या क्या थी? तो कितने सिल्वर मेडल जीते थे टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में? तो भारत ने टोटल दो जो है वो जीता था सिल्वर मेडल, एक जीता था गोल्ड मेडल, दो सिल्वर मेडल और आपके पांच जो है वो ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो भारत ने पिछली बार टोटल एट मेडल जीता था, इस बार भारत ने टोटल सिक्स मेडल जीता है, जहां पर सिल्वर सिर्फ एक ही आया है, ब्रॉन्ज आया है पांच। नेक्स्ट है 2032 का जो समर ओलंपिक्स है वो किस सिटी में होने वाला है? तो आप याद करेंगे 2032 का समर ओलंपिक्स ब्रिस्बेन में हो जाएगा। ओके, ब्रिस्बेन में होगा। नेक्स्ट है कि 1936 के बर्लिन ओलंपिक्स में भारतीय हॉकी पुरुष टीम के कप्तान कौन थे? तो 1936 का जो बर्लिन ओलंपिक्स था उसमें भारतीय टीम के कप्तान का नाम था major Dhyanchand. Okay, next question है कि ओलंपिक में भारत के प्रथम ध्वजवाहक कौन थे? तो फर्स्ट फ्लैग बियरर कौन थे ओलंपिक के? तो उनका नाम था पूर्णिमा बनर्जी, ठीक है, पूर्णिमा बनर्जी। नेक्स्ट है अभिनव बिंद्रा ने किस ओलंपिक में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल शूटिंग में स्वर्ण पदक जीते? ठीक है, तो अभिनव बिंद्रा ने जो है जो ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता था वो ओलंपिक कहाँ पे हुआ था? बीजिंग 2008 का ओलंपिक था, ठीक है। नेक्स्ट है भारतीय हॉकी टीम ने 2024 तक ओलंपिक में कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? कितने स्वर्ण पदक जीते हैं अब तक? तो 8 स्वर्ण पदक जीता है अब तक भारतीय हॉकी टीम ने।
नेक्स्ट है कि एशिया में पहली बार ओलंपिक खेलों का आयोजन किस वर्ष में किया गया था? एशिया में पहली बार ओलंपिक खेलों का जो आयोजन है वो 1964 में हुआ था, ठीक है, 1964। नेक्स्ट है टोक्यो ओलंपिक 2020 में पदक तालिका में भारत की रैंक क्या थी? इंडिया का रैंक क्या था 2020 के टोक्यो ओलंपिक्स में? तो वो था 48, ठीक है। नेक्स्ट है कि भारतीय ओलंपिक संघ का गठन किस वर्ष हुआ था? कब हुआ था इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का गठन? तो आप कहेंगे 1928 में हुआ था, सॉरी 1928 कह रहे हैं, 1927 में हुआ था, ठीक है, 1927 यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। और फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन बने थे? दोराबजी टाटा। नेक्स्ट है कि what is the required size of the Olympic swimming pool? जो ओलंपिक का जो स्विमिंग पूल होता है उसका साइज क्या होना चाहिए, रिक्वायर्ड साइज क्या है ओलंपिक स्विमिंग पूल का? तो वो है 50 मीटर इंटू 25 मीटर, ठीक है, 50 इंटू 25 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है who became the first Indian women to win an Olympic medal? Olympic पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो कर्णम मल्लेश्वरी होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट है भारत ने हॉकी में अपना आखिरी स्वर्ण पदक ओलंपिक में कब जीता? तो कब जीता? तो 1980 में लास्ट गोल्ड मेडल था जो भारत ने जीता था, और 1928 से लेकर 1952 तक जो है भारत लगातार गोल्ड मेडल जीता था। नेक्स्ट है कि who became the first Indian women to win two Olympic medals? तो दो ओलंपिक पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? तो वो थी पीवी सिंधु। 2016 और 2020 के ओलंपिक में जीता था इन्होंने मेडल। नेक्स्ट है भारत ने हॉकी में अपना पहला ओलंपिक स्वर्ण किस वर्ष जीता था? तो कब जीता था पहला? तो 1928 में पहला अपना गोल्ड मेडल जीता था भारत ने, और लास्ट 1980। नेक्स्ट है पहला आधुनिक ओलंपिक खेल कब आयोजित किया गया था? फर्स्ट मॉडर्न ओलंपिक जो है वो कब हुआ था? तो 1896 में हुआ था, एथेंस ग्रीस में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय ओलंपिक संघ के पहले अध्यक्ष थे? फर्स्ट प्रेसिडेंट का क्या नाम था? तो दोराबजी टाटा होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है किस शहर ने 2016 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की मेजबानी की? 2016 का जो समर ओलंपिक्स था वो कहाँ पे हुआ था? तो वो ब्राजील में हुआ था, रियो डी जेनेरियो में। नेक्स्ट है कि किस देश ने सबसे अधिक बार समर ओलंपिक्स की मेजबानी की है?
तो which country has hosted the summer Olympics the most times, तो वो होगा यूनाइटेड स्टेट्स। और सबसे ज्यादा मेडल भी अब तक ओलंपिक में यूनाइटेड स्टेट्स ने ही जीता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने ओलंपिक्स के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रिवीजन कर लिए हैं और यही सब क्वेश्चन आप देखेंगे जो एग्जाम में रिपीट होता है। ओके, तो कितना स्कोर आया है कमेंट करके बताएंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।